Hello friends, welcome to another video. Friends, आज से हम एक नया thai bl स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है En of Love Tossara. En of Love series के टोटल अब तक तीन सीजन्स रिलीज़ हो चुके हैं, तो मैं तीनों सीजन्स को वन बाय वन एक्सप्लेन करूंगी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम Thai BL En of Love Tossara के एपिसोड वन का स्टोरी एक्सप्लेनेशन करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए ताकि आप कुछ भी मिस ना करें। और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि आप आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना करें। गन को उसका फ्रेंड बीम कहता है, तुम जब से यहाँ पे आए हो सारी लड़कियाँ इधर ही देख रही हैं, अब जब तुम यहाँ आ ही गए हो तो तुम भी स्विमिंग पूल में मुझे ज्वाइन करो। गन मना करता है। बीम कहता है, तुम हमेशा अपने मोबाइल में लगे रहते हो, मैं तुम्हारी वाइफ को बता दूंगा। गन कहता है, तुम बकवास मत करो, उसने सुन लिया तो वो गुस्सा हो जाएगा। बीम कहता है, तुम अभी से उसे प्रोटेक्ट कर रहे हो। बीम कहता है, मैं स्विम करने जा रहा हूँ तो तुम ना को जल्दी से आने के लिए कह दो, बाद में हम लोग मिलके साथ में डॉर्म वापस जाएंगे। बीम स्विम करने लगता है। गन ना को मैसेज करके पूछता है, तुम कहाँ पे हो? ना कहता है, मैं बस आ ही रहा हूँ। बार अपने फेसबुक पर स्टेटस पोस्ट करता है कि गर्मी बहुत है, मैं स्विम करना चाहता हूँ। उसके पोस्ट पर उसके फ्रेंड्स कमेंट करने लगते हैं। ईवा कमेंट करती है, तुम स्विमिंग पूल के पास आकर मुझसे मिलो, चलो गन के साथ हम स्विम करते हैं। बार कमेंट करके पूछता है, गन कौन है? क्ला कमेंट करता है, वो मेडिसिन फैकल्टी के गन की बात कर रही है। बार वहाँ पे आ जाता है। क्ला उससे पूछता है, तुम इतनी जल्दी कैसे आ गए? बार कहता है, मेरी फैकल्टी यहाँ से नज़दीकी है। क्ला कहता है, अच्छा है तुम आ गए, सारी लड़कियाँ मेडिसिन फैकल्टी के लिए चीयर कर रही हैं, तो तुम उन्हें दिखा दो। बार कहता है, तुम चिंता मत करो, मैं उन्हें दिखा दूंगा कि किस में ज़्यादा दम है। क्ला कहता है, क्या तुम सच में एथलीट हो? तुम्हारे पास तो मसल्स भी नहीं हैं और तुम लड़कियों की तरह पतले हो। बार क्ला को पुल में धक्का दे देता है। दोनों मस्ती मजाक करने लगते हैं। गन आकर बार को देखने लगता है। अगले सीन में गन को बैठा देख ना पूछता है, क्या तुम यहाँ सिर्फ बैठने आए हो? गन हाँ कहता है। ना कहता है, मुझे भूख लगी हुई है। गन कहता है, तो मैं क्या करूँ? ना कहता है, तुम बीम को जल्दी से बाहर आने को कहो, उसे कोई भी नहीं देख रहा है तो उसे शो ऑफ करने की ज़रूरत नहीं है। ना बीम को बाहर आने को कहता है। बीम बाहर आ जाता है। ना को नीचे किसी का इंजीनियरिंग गियर गिरा मिलता है। ना कहता है, ये तो शायद किसी इंजीनियरिंग स्टूडेंट का लगता है, अब हम क्या करें? गन गियर देखकर कहता है, हमें जाकर इसे लौटा देना चाहिए। ना कहता है, क्या तुम किसी इंजीनियरिंग स्टूडेंट को जानते हो? गन कहता है, मैं एक सीनियर को जानता हूँ, हम दोनों सेम हाई स्कूल में थे। ना कहता है, कहीं ये वही तो नहीं है जिसे तुम यहाँ पे आके स्विम करते हुए देखते हो? गन कहता है, अगर मैं हाँ कहूँ तो? ना कहता है, तुमने फाइनली एडमिट कर ही लिया, क्या तुम्हारी माँ को इन सब से प्रॉब्लम नहीं है? गन टॉपिक चेंज करके उसे खाने चलने को कहता है।
बार अपने फेसबुक पर पोस्ट करता है कि उसका इंजीनियरिंग गियर गुम हो गया है। गन ये देखकर स्माइल करता है। गन पोस्ट के कमेंट्स पढ़ने लगता है। बार ने कमेंट बॉक्स में लिखा होता है कि जिसके पास भी वो गियर है वो मुझे रिटर्न कर दे, बदले में मैं उसकी कोई भी बात मानने के लिए तैयार हूँ। ईवा कमेंट करती है, वो इंसान जो भी मांगेगा तुम उसे दे दोगे? बार हाँ कहता है। गन समझ जाता है कि उसके पास जो गियर है वो बार का है। बार को स्ट्रेस देखकर वी कहता है, तुम चिंता मत करो, ज़्यादा से ज़्यादा तुम्हें ग्रुप से बाहर निकाल दिया जाएगा। बार कहता है, तुम्हें अच्छे से पता है कि गियर को पाना कितना मुश्किल काम था, मुझे उस गियर के कारण कितनी मेहनत करनी पड़ी थी, सीनियर्स का अत्याचार भी सहना पड़ा था। मैं सीनियर के साथ ड्रिंक करने जाने वाला हूँ, वो लोग ज़रूर मुझे पे करने के लिए फोर्स करेंगे। अगर मेरे पास गियर नहीं होगा तो मैं कूल नहीं लगूंगा और लड़कियों से फ्लर्ट भी नहीं कर पाऊँगा। क्ला कहता है, तुम ड्रिंक्स के पैसों की चिंता मत करो, हम सब मिलकर पे कर देंगे। और जहाँ तक बात रही लड़कियों से फ्लर्ट करने की, तो तुम्हें वैसे भी कोई लड़की नहीं मिलने वाली है। बार कहता है, मैं भले ही वाइट और स्लिम हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि मुझे कोई लड़की नहीं मिलेगी। क्ला कहता है, तुम जितने अच्छे से बात करते हो ना, उससे तो सिर्फ लड़के ही तुम्हारे पीछे आने वाले हैं। गन कहता है, तुम बकवास मत करो। ईवा कहती है, तुम लोग बकवास करना बंद करो और चुप रहो, मैं पढ़ रही हूँ। तभी गन अपने फ्रेंड बीम के साथ वहाँ पे आता है। सब उसे देखकर उसके लुक्स की तारीफ़ करने लगते हैं। गन बार से आकर कहता है, कल आपका गियर गुम हो गया था, मैं उसे रिटर्न करने आया हूँ। बार गियर देखकर उसे thanks कहता है और गियर लेने लगता है। तभी गन हाथ हटाकर कहता है, आपने जो कल पोस्ट किया था क्या वो सच है? बार पूछता है, तुम कौन से पोस्ट की बात कर रहे हो? गन कहता है, आपने लिखा था कि जो भी आपको गियर रिटर्न करेगा आप उसे रिवॉर्ड देंगे। बार कहता है, तुम्हें क्या चाहिए मुझे बताओ, मैं तुम्हें दे दूंगा। गन कहता है, क्या मैं आपसे फ्लर्ट कर सकता हूँ? बार कंफ्यूज होकर पूछता है, तुम मुझसे फ्लर्ट करना चाहते हो? गन हाँ कह के कहता है, मैं आपको लाइक करता हूँ, लेकिन अगर आप मुझे फ्लर्ट करने से मना करेंगे तो मैं आपका गियर आपको रिटर्न नहीं करूँगा। बार के सारे फ्रेंड्स उसे हाँ करने को कहने लगते हैं। ईवा मजाक करते हुए कहती है, वैसे तो मैं बहुत दुखी हूँ कि गन मुझे लाइक नहीं करता है, लेकिन तुम मेरे अच्छे दोस्त हो तो मैं तुम्हें गन को दे सकती हूँ। बार कहता है, तुम लोग मुझे गौर से देखो, मैं एक लड़का हूँ। भीम बार से कहता है, तो क्या आप गन को मना कर रहे हैं? बार कहता है, मैं लड़का हूँ। गन कहता है, अगर आप मुझे मना कर देंगे तो ये गियर हमेशा के लिए मेरा हो जाएगा। ये कहकर गन जाने लगता है। तभी बार उसे रोक लेता है। गन पूछता है, क्या अब आप हाँ कहना चाहते हैं? सबके कहने पर बार हाँ कह देता है और गियर ले लेता है और उसे जाने को कहता है। गन खुश हो जाता है। अगले सीन में गन बार को मैसेज करके पूछता है, आप कहाँ पे हैं? बार कहता है, मैं फैकल्टी बिल्डिंग के पास हूँ।
गन कहता है, मैं आपसे मिलने आ रहा हूँ। बार कहता है, तुम यहाँ पे क्यों आ रहे हो? गन कहता है, मैं आपको मिस कर रहा हूँ। बार कहता है, तुम बकवास बंद करो। गन हंसकर खुद को कहता है, लोग उसी को डांटते हैं जिसे वो लाइक करते हैं और पी बार मुझे फर्स्ट मीटिंग से ही डांट रहे हैं, इसका मतलब वो मुझे फर्स्ट मीटिंग से ही लाइक करते हैं। थाईलैंड में खुद से बड़े के लिए पी वर्ड यूज़ किया जाता है, तो मैं आगे से पी वर्ड का यूज़ करूँगी ताकि आप लोगों को कोई कन्फ्यूज़न ना हो। गन बार के पास आकर बैठ जाता है। नियो पूछता है, ये कौन है? ईवा कहती है, ये मेडिसिन डिपार्टमेंट का गन है और यहाँ किसी से फ्लर्ट करने आया है। नियो कहता है, तुमसे कोई फ्लर्ट कर रहा है और तुमने मुझे बताया भी नहीं। ईवा कहती है, अगर गन मुझसे फ्लर्ट करता तो मैं तुम लोगों के साथ थोड़ी ना होती, बल्कि पूरा वक्त उसी के साथ होती। ईवा की बातें सुनकर नियो बार से कहता है, तुमने बिल्कुल सही फैसला लिया है, तुम्हारे लिए वाइफी ढूंढने से अच्छा हबी ढूंढना ही ठीक है। बार कहता है, मैं किसी को भी नहीं ढूंढ रहा हूँ, ये खुद मेरे पास आया है। निया कहता है, तुम्हें खुद को ओपन रखना चाहिए, ये हैंडसम है, मेडिसिन फैकल्टी से है और इसे देखकर मैं कह सकता हूँ कि ये रिच भी है। अगर तुम इसे रिजेक्ट कर दोगे तो तुम ज़रूर स्टूपिड ही होगे। बार कहता है, तुम लोग मुझे फोर्स क्यों कर रहे हो और तुम यहाँ क्या कर रहे हो? गन कहता है, मैंने बताया तो था कि मैं आपको मिस कर रहा हूँ। तभी बार उसका मुंह बंद करता है और उसे जाने को कहता है, लेकिन गन मना कर देता है। ईवा कहती है, तुम दोनों कुछ ज़्यादा ही स्वीट हो। वी कहता है, मैं और मेरी फ़ैन भी इतने स्वीट नहीं हैं। सब लोग वहाँ से चले जाते हैं। गन बार को उसके साथ चलने को कहता है। बार कहता है, तुम आए अकेले हो तो चले भी जाओ अकेले ही। गन कहता है, आप बहुत मीन हैं। गन का चेहरा देखकर बार मान जाता है और कहता है, तुम्हें मेरे साथ आना है तो जल्दी आओ। गन बार के साथ आ जाता है। सब लोग उन्हें देख रहे होते हैं तो बार कहता है, तुम्हारी वजह से सब लोग हमें घूर रहे हैं। बार ली को कहता है, तुम मुझे घूर क्यों रहे हो? ली कहता है, मैं तुम्हें नहीं बल्कि तोसकन थाउजेंड लव्स को देख रहा हूँ। बार कंफ्यूज होकर पूछता है, ये क्या है? ईवा कहती है, ये गन का निकनेम है जो उसे फाइन आर्ट्स की ड्यू ने दिया है, क्योंकि गन से रोज़ हज़ारों लोग कन्फेस करते हैं। बार कहता है, तुम्हारे पीछे कुछ ज़्यादा ही लोग हैं। गन कहता है, ऐसा कुछ नहीं है। बार कहता है, तो क्या तुम्हारे पीछे कोई भी नहीं है? गन कहता है, ऐसा नहीं है, लेकिन हज़ार लोग भी नहीं हैं। बार कहता है, अगर रोज़ तुमसे हज़ार लोग कन्फेस करेंगे तो तुम एक साल में सबको पालोगे। गन कहता है, कहीं आप जेलस तो नहीं हो रहे हैं? बार कहता है, तुम बकवास बंद करो। दोनों नोकझोंक करने लगते हैं। बार लेट कर सोने लगता है तो गन उसकी पिक्चर क्लिक करता है। गन को बार के साथ आता देख ना पूछता है, ये कौन है? बीम कहता है, ये इंजीनियरिंग फैकल्टी के third year student P bar है, जिसे गन अप्रोच कर रहा है। बीम कहता है, देखो अब गन के पास न्यू वाइफ आ गई है। गन कहता है, ये मेरी वाइफ नहीं है। ना कहता है, मैं उसकी वाइफ नहीं हूँ तो तुम बकवास मत करो, वरना पी बार को गलतफहमी हो जाएगी। बार कहता है, मैं बस इसे ड्रॉप करने आया हूँ। गन बार को रुकने को कहता है पर बार मना करता है। गन जिद करने लगता है तो ना कहता है, तुम्हें पी बार के फैसले की रिस्पेक्ट करनी चाहिए और अभी वो तुम्हें उस तरह से लाइक नहीं करते हैं जैसे तुम करते हो।
गन बार को सॉरी कहता है और बार को वापस जाने के लिए अपने कार की चाबी देता है। बार मना करने लगता है तो गन कहता है, अगर आप मना करेंगे तो मैं भी आपके साथ जाऊंगा। बार मानकर कार कीज ले जाता है। ड्यू अपने चैनल पर गन और बार वाली न्यूज़ बताती है। सब लोग गन को सपोर्ट करने लगते हैं। वी कहता है, सब गन को इतना सपोर्ट क्यों कर रहे हैं? ईवा कहती है, गन हर चीज़ में परफेक्ट है, उसके लिए कोई बुरा क्यों कहेगा? बार कहता है, लगता है मेरी लाइफ से पीस जाने वाला है। तभी ली सबको गन का कमेंट दिखाता है। गन ने लिखा होता है, मैंने उन्हें अप्रोच किया है तो अगर किसी को कुछ भी कहना हो तो मुझे कहे। सब लोग मजाक करने लगते हैं। गन बार को कॉल करके कहता है, मैं आपकी फैकल्टी के बाहर हूँ, क्या आप मुझसे मिलने आ सकते हैं? पहले तो बार मना करता है, लेकिन गन के बहुत कहने पर बार मान जाता है और बाहर आ जाता है। अगले सीन में बार फ्रेशर्स की चीयर एक्टिविटी लीड कर रहा होता है और गन पीछे टी के साथ बैठा होता है। टी गन से फ्रेशर्स एक्टिविटी के बारे में बातें करने लगता है। बार ब्रेक लेकर पीछे आता है। गन उसे पानी देकर कहता है, अगर आप थक गए हैं तो आप ये मत कीजिए। बार कहता है, मैं तुम्हारी तरह इस एक्टिविटी को स्किप नहीं कर सकता। बार का फ्रेंड फ्यूज़ आकर कहता है, तुम फ्लर्ट बाद में कर लेना, अभी चीयर एक्टिविटी लीड करो। बार कहता है, मैं फ्लर्ट नहीं कर रहा हूँ। गन कहता है, मैं इनसे फ्लर्ट कर रहा हूँ। फ्यूज़ कहता है, गन तुम्हें अभी से प्रोटेक्ट कर रहा है। बार उठकर चला जाता है। चीयर एक्टिविटी ख़त्म होने के बाद गन बार को ड्रॉप करने की बात कहता है, पर बार मना करके कहता है, मैं पॉन्ड के साथ जा रहा हूँ। गन पूछता है, क्या आप ठीक हो? आज आप कुछ ज़्यादा ही थके हुए लग रहे हो। बार कहता है, मैं मैन हूँ और इतना भी वीक नहीं हूँ। गन कहता है, क्या मैं आप लोगों के साथ आ सकता हूँ? बार कहता है, तुम्हारी तो कल मॉर्निंग क्लास है ना? गन कहता है, मैं मैनेज कर लूँगा। गन के ज़िद करने के बाद बार मान जाता है। सब लोग बार में ड्रिंक करने आते हैं। पॉन्ड गन से पूछता है, क्या तुम पहले यहाँ पे आए हुए हो? गन कहता है, मैं आया तो हूँ लेकिन बहुत कम बार। बार पूछता है, क्या तुम इतने बड़े हो गए हो कि तुम यहाँ आ सकते हो? गन कहता है, ये मेरे फ्रेंड बीम के भाई का बार है, इसीलिए मैं यहाँ पे आया हुआ हूँ। एक लड़की आकर गन से फ्लर्ट करने लगती है। तभी ना आकर कहता है, गन सिंगल नहीं है, तो लड़की उठकर चली जाती है। बीम और ना आकर सबके साथ बैठ जाते हैं और ड्रिंक करने लगते हैं। जगह कम होने के कारण ना गन की गोद में बैठने वाला होता है, लेकिन बीम उसे रोक कर अपनी गोद में बिठा लेता है और कहता है, गन के पास अब नई वाइफ है तो तुम मेरी गोद में ही बैठ जाओ। सब लोग मस्ती मजाक करने लगते हैं। बार उठकर कहता है, इस तरफ जगह नहीं है तो मैं दूसरी साइड चला जाता हूँ। गन उसे रोक कर अपनी गोद में बिठा लेता है और कहता है, आप मेरी गोद में बैठ जाइए। सब लोग बार का मजाक उड़ाने लगते हैं। अगली सुबह बार खुद को देखकर चौंक जाता है। तभी उसे साइड में रखा नोट मिलता है जिसमें गन ने लिखा होता है, मैं क्लास के लिए जा रहा हूँ, आप फ्रिज में से दूध निकाल कर पी लीजिए। मैं दुखी हूँ कि मैं आपको उठते हुए नहीं देख पाया, लेकिन आप सोते वक्त भी काफ़ी क्यूट लग रहे थे। मैं बीम के साथ जा रहा हूँ, इसीलिए आप मेरी कार की कीज़ ले सकते हैं।
बार को ना की बातें याद आ जाती हैं तो बार कहता है, मैं सिर्फ तुम्हारे कपड़े ही लूँगा, कार तुम अपनी वाइफ के लिए बचा कर रखो। सब लोग बार से पूछने लगते हैं कि कल रात उसके और गन के बीच में क्या हुआ। बार कहता है, तुम लोग जैसा सोच रहे हो वैसा कुछ भी नहीं हुआ है, मैं घर जाते ही सो गया। नियर कहता है, तुम आज यूनिफॉर्म में हो और तुम्हारी शर्ट भी प्रॉपरली आयरन है, आखिर ये सब कैसे हो गया? वी कहता है, तुम तो कभी भी अपनी शर्ट आयरन नहीं करते हो। बार कहता है, ये गन ने किया है। नियर कहता है, तुम्हारी शर्ट इतनी बड़ी क्यों लग रही है? सब लोग उससे सवाल करने लगते हैं तो वो कहता है कि ये गन की शर्ट है, अब तुम लोग सवाल करना बंद करो। गन बार को कॉल करता है। बार का ख़राब मूड देखकर गन उसका कारण पूछता है तो बार कहता है, मैं तुमसे बात कर रहा हूँ इसीलिए मेरा मूड ख़राब है। गन कहता है, मैंने आपका इतना ध्यान रखा और आपको घर भी लेकर गया और फिर भी आप ऐसी बातें कर रहे हैं, ये देखकर मुझे दुख हो रहा है। गन बाय बोलकर कॉल कट कर देता है। बार को अकेला बैठा देख ली और टी वहाँ पे आ जाते हैं और उससे पूछते हैं, आज तुम्हारा गन यहाँ पे नहीं है? बार कहता है, वो यहाँ पे क्यों होगा? ली कहता है, हम दोनों तो उसे ही देखने आए हैं। टी अपना मोबाइल चेक करके कहता है, गन यहाँ पे इसीलिए नहीं है क्योंकि वो चीयर एक्टिविटी में बिजी है। टी उसे गन की पोस्ट दिखाता है जिसमें गन ने लिखा होता है, मुझे चीयर एक्टिविटी ज्वाइन करना पसंद नहीं है, बल्कि मुझे गियर के ओनर का ध्यान रखना पसंद है। लोग गन की पोस्ट पर कमेंट करने लगते हैं। टी कहता है, सब लोग तुम्हें इतना सपोर्ट कर रहे हैं तो तुम्हें भी तो कुछ कमेंट करना चाहिए। बार कहता है, इस बात का मुझसे कोई लेना नहीं है। ली कहता है, तुम गन से पीछा छुड़ा नहीं सकते हो तो तुम ज़्यादा कोशिश भी मत करो। ली बार का मोबाइल लेकर कमेंट कर देता है कि तुम्हारे पास मेरा गियर है तो अपना दिल तुम मुझे देना मत भूलना। सब लोग उसके कमेंट पर कमेंट करने लगते हैं तो बार कमेंट करता है कि ये मैंने नहीं लिखा है बल्कि मेरे फ्रेंड्स ने लिखा है। गन कमेंट करता है कि मैंने अपना दिल आपको बहुत पहले ही दे दिया है। बार लिखता है कि ये मेरे फ्रेंड्स ने पोस्ट किया है। गन लिखता है, लेकिन मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, मैंने अपना दिल आपको कब का दे दिया है। ली और टी बार से मजाक करने लगते हैं और यहीं पे ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है। So friends, that's it for this video. I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना करें। So friends, thanks for watching this video. Bye bye and take care of your health.